Basic terms of accounts class 11 दोस्तों, क्या आप भी जानना चाहते हैं Liability और टाइप्स ऑफ Liability का मीनिंग? तो सही वीडियो में आया, बिल्कुल थाम के बैठे रहें दोस्तों। ए से जेड तक आपको मैं बताने वाला हूं इस वीडियो में Liability और Liability के टाइप्स के बारे में। स्टार्ट करते हैं दोस्तों प्रॉपर तेजी में वीडियो को। Welcome to cyconcept दोस्तों, जैसे कि आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं liabilities and types of liability. तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों डेफिनेशन ऑफ Liability। और एक चीज बता दूं, अगर अभी तक आपने प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी Accounts की क्लास 11th, प्रॉपर भाई बन चुकी है प्लेलिस्ट यार, एक्सेस जरूर कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि चैप्टर वाइज हमने बहुत प्यारे प्यारे लेक्चर आपके लिए रिकॉर्ड कर रखे हैं, अपलोड कर रखे हैं यूट्यूब में, तो वो जरूर देख लेना। डेफिनेशन अगर आप देख रहे होगे Liability की, तो Liability का डेफिनेशन क्या होता है दोस्तों? Basically it is the amount which is due to pay by the firm to the outsider, यानी वो अमाउंट, वो पैसा जो कि पे करना बाकी है किसको, फर्म को, बिजनेस को, किसी थर्ड पार्टी को, किसी थर्ड पर्सन को। इसी अमाउंट को क्या कहते हैं दोस्तों, हम Liability टर्म देते हैं। क्या नाम देते हैं? Liability कहते हैं। आ रही है बात समझ। Liability बेसिकली एक वो अमाउंट होता है जो कि क्या करना है दोस्तों, उधार जब आप किसी से खरीद रहे हो तो उसको पे करना बाकी होता है, उसी को हम क्या कहते हैं Accounts की टर्म में, इसको Liability के नाम से जानते हैं। आ रही है बात समझ। एक चीज ध्यान रखोगे, हम बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल अगर आप जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते तो ध्यान रखना है। हम बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल Accounts के अंदर फॉलो करते हैं, जिसके अकॉर्डिंग हम बोलते हैं कि हम क्या करेंगे, चीजें जो भी हैं बिजनेस के अंदर, तो हम क्या करते हैं इसके अंदर हम बात कर रहे थे कि हर तरह की जो भी ट्रांजेक्शन हो रही है वो बिजनेस कर रहा है, तो हम बिजनेस के पर्सपेक्टिव से सोचते हैं सारी चीजें। तो जो भी अमाउंट पे करना बाकी है तो कौन पे करेगा, यहाँ पर बिजनेस पे करेगा। आगे बात समझ। एग्जाम्पल्स की बात करूं, कुछ एग्जाम्पल्स अगर हम आपसे पूछ लेता है पेपर में तो आपको पता होना चाहिए। जो भी लोन्स हो गए शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म, कुछ debêntures हो गए। डिबेंचर होता है क्या, प्रॉपर आपको मैं एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, डोंट वरी। अभी के लिए बस मान के चलो एक अमाउंट होता है जो कि पे करना बाकी है। तो बात करते हैं टाइप्स ऑफ Liability की। मेजरली दो टाइप्स होते हैं दोस्तों Liability के। एक होता है current liability जिसको हम shorttermliability भी कहते हैं, एक होता है दोस्तों non current liability जिसे हम non current liability भी कहते हैं। तो एक एक करके इनकी डेफिनेशन के साथ इनको देखते हैं। स्टार्ट करते हैं दोस्तों हम current liability की डेफिनेशन से, यानी short term liability. It is the amount which is payable by the firm to the outsider within one accounting year, within one year, यानी वो अमाउंट जो कि आप एक साल के अंदर क्या कर दो, चुका दो, पे कर दो, that amount is known as current liability, यानी short term liability. Short term जब भी हम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो उसको हम हमेशा किस में Accounts में बात करते हैं, लेस देन वन ईयर। आप ध्यान रखेंगे कि एक साल से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए वो अमाउंट। उसी अमाउंट को हम किसके नाम से जानते हैं, उसी पैसे को जो कि पे करना बाकी है उसे हम shorttermliability के नाम से जानते हैं। आगे बात समझ दोस्तों।
इसके एग्जाम्पल्स की बात करूं शॉर्ट टर्म Liability की, तो इसके एग्जाम्पल में सबसे पहले आता है क्रेडिटर, यानी वो पर्सन जिसको आपको पे करना बाकी है। जितने भी शॉर्ट टर्म लोन्स हैं उनको भी आपको ध्यान रखना पड़ता है, वो भी इसी के अंदर आते हैं। प्लस मैं एक टर्म यूज करने वाला हूं यहाँ पर, that is bank overdraft. अगर आप जानते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट के बारे में तो वेल एंड गुड, नहीं जानते तो आपको पता होना चाहिए क्योंकि कॉमर्स के स्टूडेंट हो दोस्तों। आपको बैंक ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या होता है, जब आप क्या करते हो बैंक से कुछ एक्सेस अमाउंट विड्रॉ कर लेते हो और कौन से कार्ड से निकालते हो आप ध्यान रखेंगे क्रेडिट कार्ड से। क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी उन्हीं को मिलती है जिनका एक क्या होता है, क्रेडिट स्कोर अच्छा होता है बैंक के अंदर, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्त, बात करते हैं, इसी की टर्म को हम बात कर रहे होते हैं क्या, बैंक ओवरड्राफ्ट। तो बैंक ओवरड्राफ्ट भी किसका एग्जांपल होता है, current liability का। तो ये हमने बात कर ली व्हाट इज current liability और डेफिनेशन देख ली और कुछ एग्जाम्पल देख लिए। तो अब देखते हैं दोस्तों नॉन current liability या लॉन्ग टर्म Liability होती क्या है। डेफिनेशन आप देख पा रहे होगे, it is a liability which is या it is the amount which is payable by the firm within greater than 1 year. आप विद इन नहीं कहोगे, एक साल से ज्यादा जो आप पे करते हो, एक साल के बाद ड्यूरेशन लेके, इसी को हम क्या कहते हैं, नॉन current liability या लॉन्ग टर्म Liability. इसमें आप एग्जांपल्स की बात करेंगे, जितने भी लॉन्ग टर्म लोन्स है जो कि आप एक साल बाद पे कर रहे हो, जो भी debêntures होते हैं, it is kind of loan होता है जो कि आप अभी ध्यान रखें, बाद में हम डिस्कस करेंगे सेपरेटली इसको। इसी को किसके नाम से जानते हैं दोस्तों, हम लॉन्ग टर्म Liability के नाम से जानते हैं। तो ये दोस्तों प्रॉपर हो गया हमारा Liability और types of liability. I hope आपको एक एक चीजें समझ आई। कोई भी डाउट होता है आप कमेंट करके बता सकते हो, नेक्स्ट वीडियो में उसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ऐसे दोस्तों पढ़ते ना, तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।